नमस्कार, जय हिंद। बहुत बहुत स्वागत है आप सबका 15 अगस्त विशेषांक jyotish disha सत्य की राह में। आपके साथ मैं हूं आपका astrofriend santosh santoshi. अठहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस हम सब देशवासियों को बहुत बहुत शुभकामनाएं। स्वतंत्रता ये केवल एक शब्द नहीं है, यह एक भाव है। स्वतंत्र और परतंत्र, पर माने दूसरा, दूसरे के अधिकार क्षेत्र में रहना, स्वतंत्र अपने अधिकार क्षेत्र में रहना, बहुत बड़ी बात होती है। इसको यूं समझा जा सकता है कि आप जैसे कारावास में हैं, हंसना, खेलना, खाना पीना सब किसी दूसरे के अधीन है, वहां पर क्या भाव रहेगा और आप अपनी मन मर्जी से कुछ कर रहे हैं, वहां क्या भाव होता है, इसे बेहद आसानी से समझा जा सकता है। अपनी मन मर्जी से चलने के लिए प्रकृति ने हमारे तमाम साथियों की कुर्बानी करवाई थी जब हमारा देश स्वतंत्र हुआ, जब हम गुलामी की बेड़ियों को काट कर फेंक पाए। हम सब तो उस पीढ़ी से हैं जब इसको सिर्फ एक कथा के रूप में, एक कहानी के रूप में सुनते हैं, पढ़ते हैं और अपने भावों से उसको महसूस करते हैं। लेकिन तनिक कल्पना करना होगा उनके लिए जिन्होंने दो दो हाथ किया था। मैं अंडमान निकोबार द्वीप समूह में विद्यमान काला पानी जिस जेल में वीर सावरकर जी आदि थे, उसको मैं देख कर आया हूँ, उसको मैं समझ के आया हूँ, उसको मैं सुन के आया हूँ। एक ऐसी काल कोठरी छोटी छोटी सी, जहाँ पर सिर्फ वहीं आपको मल त्याग करना, वहीं आपको पेशाब करना, वहीं आपको खाना खाना है। यातनाओं की पराकाष्ठा, नरकीय जीवन जिसे नरक कहते हैं, वो हमारे स्वतंत्रता संग्राम सेनानी अपने शरीर पर झेले हैं। ये एक दिन होता है जिस दिन हमें इसको याद जरूर करना चाहिए, जिससे हम उन सेनानियों की आत्माओं के प्रति अपनी कृतज्ञता ज्ञापित कर सकें, हम उनके प्रति कोटिशः आभार व्यक्त कर सकें। तो उन सभी लोगों के प्रति अपना आभार व्यक्त करते हुए उनको अपना आदर्श मानते हुए हम सब इस देश की अखंडता के लिए कि हमारा देश अखंड रहे, कोई इसे बांट ना सके, एक प्रण करें आज के दिन। जय हिंद, जय भारत। आइए अब शुरुआत करते हैं आज का jyotish disha.
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति jyotish disha, सत्य की राह।
सर्वप्रथम जानते हैं आज का पंचांग। श्रावण माह शुक्ल पक्ष दशमी तिथि है आज। चंद्रमा वृश्चिक राशि में दोपहर बारह बजकर बावन मिनट तक, इसके बाद चंद्रमा का धनु राशि में प्रवेश। नक्षत्र रहेगा आज का ज्येष्ठा बारह बज के बावन मिनट तक, इसके बाद मूल नक्षत्र का आरंभ हो जाएगा। योग रहेगा वैधृति, तदनुसार दिनांक 15 अगस्त दिन गुरुवार। गुरुवार के दिन राहु काल दोपहर डेढ़ से तीन और गुलिक काल का समय रहेगा, नोट कर लीजिएगा। गुलिक काल रहेगा सुबह नौ से दस बजकर तीस मिनट तक। राहु काल में नए और शुभ काम शास्त्र मना करते हैं, इसमें नहीं किया जाता। गुलिक काल में आप कोई भी नया और शुभ काम कर सकते हैं, हर काम आपके बनते हैं। मेष से लेकर मीन तक। अब आइए जान लेते हैं आज के पूरे दिन का हाल, आज की भविष्यवाणी। तो आज वृश्चिक और धनु का प्रवेश है। ऐसी स्थिति में चंद्रमा आपकी कुंडली में अष्टम और नवम भाव में सुशोभित होंगे। अष्टम नवम के चंद्रमा के साथ आपका प्रभाव रहेगा, आपकी सकारात्मकता रहेगी। पढ़ाई के लिए समय बहुत सामान्य से बेहतर है, शिक्षा बेहतर रहेगा। व्यापार के लिए मेहनत खूब करिए, अचानक किसी स्थिति में भी आप गड़बड़ आ सकते हैं जब तक अष्टम में चंद्रमा है। प्राइवेट सेक्टर एक नई शुरुआत की तरफ इशारा करता है। प्राइवेट सेक्टर में शुभता बनी हुई है। सरकारी क्षेत्र की स्थिति को आप नए सिरे से आरंभ कर सकते हैं। दाम्पत्य जीवन बहुत अनुकूल रहेगा, पति पत्नी के बीच तालमेल अच्छा रहेगा, सपोर्ट करेंगे। स्वास्थ्य के मामले में पेट की समस्या, आंखों की दिक्कत और किडनी की दिक्कत हो सकती है। क्या उपाय करना है?
प्रयोग के तौर पर अपने कंठ पे चंदन का तिलक लगाइएगा। शुभ रंग आपके लिए आज सफेद, भाग्य प्रतिशत तिरपन। वृषभ राशि, इधर उधर की बातें आज आपको परेशान कर सकती हैं। पढ़ाई में कम मन लगेगा, शिक्षा की स्थिति थोड़ी डामाडोल होगी। व्यापार के लिए आज उत्तम परिणाम प्राप्त हो रहा है। बिजनेस में किसी तरह की समस्या नहीं आएगी। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ नया आरंभ, कुछ नई स्थिति देता है। सरकारी क्षेत्र को साधने में आप कामयाब होंगे। गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए कुछ बेहतर स्थिति लाएगा। दाम्पत्य जीवन, पति पत्नी के बीच कुछ बेहतर स्थिति आ सकती है, सपोर्ट मिलेगा। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो घुटने की तकलीफ आज हो सकती है। वृषभ राशि वालों के लिए चंद्रमा आज सप्तम और अष्टम में रहेगा। उपाय के तौर पर तीन पौधों में जल देना आज शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए बादामी, भाग्य प्रतिशत पचपन। मिथुन राशि, छठे और सातवें में चंद्रमा का प्रभाव है। पढ़ाई आज बहुत बेहतर कर रहे हैं, शिक्षा में कोई रुकावट नहीं है। व्यापार के लिए संघर्ष आरंभ हो जाएगा। बिजनेस में थोड़ी बहुत दिक्कत तो आ रही है। प्राइवेट सेक्टर को आज कुछ नए आरंभ की स्थिति में ले आइए। सरकारी क्षेत्र आपके लिए कुछ मुश्किलें पैदा करेगा। दाम्पत्य जीवन बेहतर परिणाम दे रहा है। एक दूसरे को सपोर्ट करने का प्रयास करें। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन बैक की प्रॉब्लम और आंखों की समस्या पैदा करेगा। क्या उपाय करना है? प्रयोग के तौर पर अपने मस्तक पर चंदन का तिलक लगा लीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए नारंगी, ऑरेंज, भाग्य प्रतिशत चौवन। अगली राशि चंद्रमा की स्थिति कर्क में पंचम और छठे में है। कर्क वालों के लिए पंचम और छठे में पढ़ाई मन मुताबिक नहीं हो पाएगा, शिक्षा में दोष आएगा। व्यापार हर तरह से आपके लिए अनुकूल रहेगा। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ बेहतर और बड़ी शुरुआत देगा। सरकारी क्षेत्र एक नए प्रभाव की तरफ ले जा रहा है। दाम्पत्य जीवन दिव्य स्थिति में है। स्वास्थ्य के मामले में खांसी जुकाम की शिकायत और पेट की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना है? प्रयोग के तौर पर किसी छोटे बच्चे को कुछ खाने के लिए देना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए काला, भाग्य प्रतिशत सत्तावन। सिंह राशि, चंद्रमा की स्थिति चतुर्थ और पंचम में आज रहेगी। 15 अगस्त के दिन पढ़ाई में आज कुछ उतार चढ़ाव बढ़ रहा है, शिक्षा की स्थिति बहुत अच्छी नहीं है। व्यापार को आप आज अपने हिसाब से करने में कामयाब होंगे। प्राइवेट सेक्टर थोड़ा सा परेशान कर सकता है। सरकारी क्षेत्र को बेहतर करने में आपको आज अनुकूलता मिलेगी। दाम्पत्य जीवन एक दूसरे के प्रति अनुकूल स्थितियां रहेंगी। स्वास्थ्य के मामले में खांसी जुकाम की शिकायत हो सकती है आज, हार्ट की प्रॉब्लम हो जाएगी। क्या उपाय करना है सिंह राशि वालों को? अपने कंठ पे चंदन का तिलक लगा लीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए ऑरेंज, भाग्य प्रतिशत पचपन। कन्या राशि, यहाँ तृतीय और चतुर्थ में चंद्रमा रहेंगे। पढ़ाई आज कुछ धुआंधार चलेगा, शिक्षा में अनुकूल स्थितियां रहेंगी। व्यापार आपके लिए टफ सिचुएशन दे रहा है, थोड़ा संभल कर चलने की आवश्यकता है। प्राइवेट सेक्टर को अचानक किसी मोड़ पर आप परेशान होता हुआ पाएंगे। सरकारी क्षेत्र आपके लिए अनुकूल अवसर दे रहा है, गवर्नमेंट सेक्टर में शुभता रहेगी। दाम्पत्य जीवन टफ सिचुएशन लाएगा, पति पत्नी के बीच तालमेल बेहतर करने का प्रयास करें। स्वास्थ्य के मामले में कमर दर्द की शिकायत और लीवर की प्रॉब्लम हो सकती है। उपाय क्या करना है? अपने मस्तक पर शहद का तिलक लगा लीजिए। शुभ रंग आपके लिए आज बैगनी, भाग्य प्रतिशत पचपन। तुला राशि, द्वितीय और तृतीय में चंद्रमा की स्थिति रहेगी आज 15 अगस्त को। मन कम लगेगा, परिवार में कुछ उठापटक की स्थिति बनती हुई दिखाई देती है। पढ़ाई में आज सुधार कम आ पाएगा, शिक्षा में उतार चढ़ाव बढ़ेगा। व्यापार के मामले में आज का दिन कुछ बेहतर होने की तरफ इशारा करता है। प्राइवेट सेक्टर को थोड़ा संभल कर चलाने की आवश्यकता है। अचानक कहीं ना कहीं आपको मुस्कान हो सकता है। सरकारी क्षेत्र थोड़ा संभलेंगे तो चीज़ें बैलेंस रहेंगी। दाम्पत्य जीवन आज तुला राशि वालों के लिए एक दूसरे के प्रति ईमानदार होने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन माइग्रेन और आँख की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना है? प्रयोग के तौर पर आज अपने हाथों से एक बरगद का पौधा कहीं लगा दें। शुभ रंग आपके लिए ऑरेंज, भाग्य प्रतिशत सत्तावन। वृश्चिक राशि, चंद्रमा का प्रभाव आज आपकी राशि में है। सूर्योदय के समय में पढ़ाई ठीक कर लेंगे, शिक्षा में कोई दोष नहीं है, स्थितियां आपके अनुसार रहेंगी। व्यापार अचानक कहीं ना कहीं आपको कष्ट दे सकता है, बिजनेस को संभालने की आवश्यकता है। प्राइवेट सेक्टर में नई शुरुआत और कुछ बेहतर करने में आप कामयाब होंगे। सरकारी क्षेत्र थोड़ा सा आपके लिए टफ सिचुएशन दे रहा है।
दाम्पत्य जीवन को आप एक नई श्रेणी में लेकर के जा रहे हैं। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन कमर दर्द की शिकायत और पेट की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए आज वृश्चिक वालों को? आज प्रयोग के तौर पर अपने हाथों से किसी छोटे बच्चे को कुछ पाठ्य पुस्तक देना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए सफेद, भाग्य प्रतिशत पचपन। धनुराशि, चंद्रमा आज द्वादश में और आपकी राशि में संचरण कर रहे हैं। पढ़ाई में आज आपके हिसाब से रिजल्ट मिलने जा रहा है। व्यापार थोड़ा सा टफ रहेगा, संभल कर चलने की आवश्यकता है। प्राइवेट सेक्टर कुछ नए पैमाने तय कर रहा है। जल्दीबाजी ना करिएगा, नौकरी में बने रहने के लिए मेहनत करिएगा। सरकारी क्षेत्र को आप आज साध लेंगे। गवर्नमेंट सेक्टर में आपके लिए आज अनुकूल परिणाम स्वतः प्राप्त होगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा। पत्नी और बच्चों के साथ घूमने टहलने के कार्यक्रम बन सकता है। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन खांसी जुकाम की शिकायत और आंखों की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना है? प्रयोग के तौर पर आज अपने कंठ पे चंदन का तिलक लगा लीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए आज पीला, भाग्य प्रतिशत अट्ठावन। अगली राशि मकर राशि। यहाँ चंद्रमा आज एकादश और द्वादश में रहेंगे। पढ़ाई में आज मामला आपके हाथ से बाहर जाएगा। शिक्षा की स्थिति अच्छी नहीं है, नुकसान हो सकता है। व्यापार बेहतर है, बिजनेस में कुछ अच्छा करने में आप कामयाब हो रहे हैं। प्राइवेट सेक्टर को आपके हिसाब से चलने में ईश्वर की कृपा से मदद मिलेगी। सरकारी क्षेत्र की स्थिति को आप आज साध सकते हैं। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, अवसर अच्छे मिल रहे हैं। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन जुकाम खांसी की शिकायत हो सकती है। क्या उपाय करना है? अपने मस्तक पर शहद का तिलक लगाइए। शुभ रंग आपके लिए आज नीला, भाग्य प्रतिशत पचपन। कुंभ राशि, दसम और एकादश के चंद्रमा के साथ दिन का शुभारंभ, शिक्षा में पूर्णता और कुछ नई आरंभ। व्यापार की स्थिति में थोड़ा डामाडोल रहेगा मामला, बिजनेस बहुत अच्छा नहीं कर पाएंगे। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ तनाव और मुश्किलें दे सकता है। सरकारी क्षेत्र की स्थिति को बेहतर करने में आप कामयाब रहेंगे। गवर्नमेंट सेक्टर में शुभता जरूर मिलेगी। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी और बच्चों के साथ घूमने टहलने के कार्यक्रम बन जाएंगे। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन कमर दर्द की शिकायत और आंखों की दिक्कत हो सकती है। क्या उपाय करना है? प्रयोग के तौर पर अपने मस्तक पर आज लाल चंदन का तिलक लगाना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज लाल, भाग्य प्रतिशत पचास। अंतिम राशि मीन।
यहाँ चंद्रमा नवम और दसम में रहेंगे। पढ़ाई आज नेक्स्ट लेवल। व्यापार की स्थिति को साधने में आपको मेहनत करना पड़ेगा। बिजनेस बहुत अच्छी स्थिति में नहीं है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए टफ सिचुएशन दे रहा है। चैलेंज मिलेगा। सरकारी क्षेत्र कुछ बेहतर करने में आप कामयाब होंगे। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा। पत्नी और बच्चों के साथ घूमने टहलने के कार्यक्रम बनेंगे। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन खांसी जुकाम की शिकायत देगा। क्या उपाय करना है? प्रयोग के तौर पर आज मीन राशि वालों को किसी छोटे बच्चे को भोजन आदि करा दीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए आज पीला, भाग्य प्रतिशत बावन, फिफ्टी टू। आगे बढ़ेंगे, बात कर लेते हैं आज की सक्सेस की की। दिन को सफल करने के लिए एक दूर्वा का टुकड़ा अपने रिंग फिंगर में उल्टे हाथ की थोड़ी देर के लिए बांध लीजिए। एक आध घंटे के बाद इसको खोलकर कहीं पौधे के नीचे डाल दीजिए। 15 अगस्त का अब भाग्याक्षर मेष राशि, बा अक्षर वृषभ छोटा आ, मिथुन हा अक्षर कर्क ला, सिंह वा अक्षर कन्या का तुला, हा अक्षर वृश्चिक धा धनु, खा अक्षर मकर गा कुंभ, च अक्षर मीन रा। चलते चलते 15 अगस्त को जन्म पाए लोगों के लिए विशेष में भी विशेष शुभ आयुष्मान भव। 15 अगस्त को पैदा हुए लोगों को जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं। उपाय रहेगा, एक माला गायत्री मंत्र का जाप करिएगा, किसी छोटे बच्चे को भोजन आदि करा दीजिएगा और रुद्राभिषेक करवा लीजिएगा। जिसकी आज मैरिज एनिवर्सरी है, रुद्राभिषेक करवा के पीपल के 3 पौधे पति पत्नी मिलकर कहीं लगा दें। तो 15 अगस्त के विशेष अंक में आज के लिए इतना ही। एक बार पुनः स्वतंत्रता दिवस की हम सबको हार्दिक शुभकामनाएं। देश की रक्षा, देश का सम्मान, देश का गौरव जिस भी तरह से हम व्यक्तिगत तौर पर बढ़ा सकते हो जरूर बढ़ाएं। हम हर व्यक्ति अपने देश का रिप्रेजेंटेटिव होता है, प्रस्तोता होता है। हम कहीं भी जाते हैं अपने देश के विषय में हमारा जो भाव होता है, हमारी जो प्रेजेंस होती है, वो दर्शाती है कि यहाँ हम भारत से आए हैं, भारत के लोग कैसे होते हैं, ये हमारा व्यक्तित्व निर्धारित करता है। तो प्रयास करें अपने आप को थोड़ा सा शुभ बनाने का। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय श्री कृष्ण।
आचार्य विश्व प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य santosh santoshi ji ने अपने तेरह वर्षों के कठोर रिसर्च के बाद आप सबके खुशहाल जीवन के लिए लाए हैं एक अनमोल उपहार, ग्रहदीप। समस्त प्रकृति की शक्ति को अपने अंदर समेटे ये ग्रहदीप आप सबके जीवन में पूरी तरह से खुशियां ला सकता है।
कैसी भी दशा, कैसा भी ग्रहों का हो दुष्प्रभाव, बस एक ग्रह दीप आपके जीवन को भर देगा खुशियों से। हर समस्या के लिए अलग अलग ग्रह दीप, जैसे नौकरी के लिए सूर्य ग्रह दीप, व्यापार के लिए बुध ग्रह दीप, संतान के लिए संतान गोपाल, धन हेतु महालक्ष्मी, कर्ज कोर्ट विवाद मंगल ग्रह दीप, मॉडलिंग और एक्ट्रेस बनने के लिए शुक्र ग्रह दीप। तो अगर आपको भी खुशियों की चाह है, मंगवाइए अपना खास ग्रह दीप। दीप एक, खुशियां अनेक।